नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में एक नवंबर से स्मार्ट क्लास में पढ़ेंगे सरकारी स्कूल के बच्चे। पराली न जलाने को लेकर सरकार ने किसानों से की अपील। शिक्षा विभाग ने Bihar में शिक्षकों की काउंसलिंग को लेकर दिया नया निर्देश। शहीद पुलिसकर्मियों को दी श्रद्धांजलि, इनके परिवार को मिलेगा पच्चीस लाख मुआवजा। भाजपा के साथ दोस्ती के अपने बयान पर सीएम नीतीश की सफाई। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। पराली न जलाने को लेकर सरकार ने किसानों से की अपील। ठंड का मौसम आ रहा है, ऐसे में राज्य में वायु गुणवत्ता खराब न हो, इसको लेकर सरकार की ओर से सावधानी बरतते हुए किसानों से पराली को खेतों में न जलाने की अपील की है। बता दें कि इस संबंध में कृषि सचिव संजय अग्रवाल के द्वारा धान की कटनी को देखते हुए राज्य के सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वे किसानों को पराली न जलाने के लिए जागरूक करें और उसका उचित प्रबंधन कराएं। इसके अलावा कृषि सचिव के द्वारा किसान सलाहकारों और कृषि समन्वयकों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि वे गांव-गांव जाकर किसानों से मिले और इसके लिए उन्हें जागरूक करें। कृषि महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों को भी प्रशिक्षित करने का निर्देश दिया गया है। शिक्षा विभाग ने Bihar में शिक्षकों की काउंसलिंग को लेकर दिया नया निर्देश। Bihar लोक सेवा आयोग की तरफ से विद्यालय अध्यापक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की तरफ से काउंसलिंग के दौरान अपने नाम की स्पेलिंग और आधार नंबर गलत लिखने के कारण और अन्य विसंगतियों के सामने आने से माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद के द्वारा राज्य के सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थियों को विथ होल्ड कैटेगरी में डाल दे। उन्होंने कहा कि ऐसे अभ्यर्थियों से दो दस्तावेज मांगे, जिसमें पहला दस्तावेज अभ्यर्थी से मांगा जाए कि वह जिस जिले का स्थायी निवासी है, जो उसने Bihar लोक सेवा आयोग के आवेदन में भरा है, का जिला अधिकारी से सत्यापन प्रतिवेदन, और दूसरा दस्तावेज ये है कि अगर वे जिला अधिकारी से सत्यापन प्रतिवेदन कागज नहीं दे सकते हैं तो किसी भी श्रेणी के न्यायिक दंडाधिकारी की तरफ से प्रति हस्ताक्षरित हलफनामा तैयार कर जिसमें उसकी पहचान संबंधी पूर्ण विवरणी दी हो को इकतीस अक्टूबर से पहले जमा कर दे। इसके बाद ही उन्हें काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। Bihar में एक हजार से ज्यादा कर्मियों और अफसरों का प्रमोशन। बीते दिन सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अलग अलग छह सूचियां जारी कर राज्य में करीब एक हजार से ज्यादा कर्मचारियों और पदाधिकारियों को प्रमोशन दिया गया है। इसके अलावा नगर विकास एवं आवास विभाग, श्रम संसाधन विभाग और निबंधन विभाग के कर्मियों को भी प्रमोशन दिया गया है, जिसमें Bihar सचिवालय आशुलिपिक सेवा एवं Bihar सचिवालय सेवा के नौ सौ सड़सठ कर्मियों को उच्चतर पद पर प्रमोशन दिया गया है। वहीं इसके अलावा नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा Bihar नगर सेवा के पैंतालीस पदाधिकारियों को उप नगर आयुक्त एवं समकक्ष स्तर में विहित वेतनमान में अस्थायी स्थापन कार्यकारी प्रभार सौंपा गया है। इसके अलावा Bihar नगर सेवा के सात पदाधिकारियों को अपर नगर आयुक्त एवं समकक्ष स्तर पर प्रभार दिया गया है। निबंधन विभाग में भी एक सौ सात कर्मियों को प्रमोट किया गया है। वहीं श्रम संसाधन विभाग में आठ पदाधिकारियों को प्रमोशन दिया गया है।
शहीद पुलिसकर्मियों को दी श्रद्धांजलि, इनके परिवारों को मिलेगा 25 लाख मुआवजा। आज राष्ट्रीय पुलिस स्मरण दिवस पर Bihar विशेष पाँच के कैंपस में आयोजित कार्यक्रम में पटना पुलिस मुख्यालय के द्वारा ड्यूटी के दौरान Bihar के शहीद हुए आठ और देश भर में शहीद हुए एक सौ अट्ठासी पुलिसकर्मियों को याद करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। वहीं इस दौरान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए डीजीपी आर एस भट्टी के द्वारा कहा गया कि वीर गति को प्राप्त पुलिसकर्मियों के परिवार के लिए कई कदम आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि पुलिसकर्मियों को विभाग की ओर से दो लाख रुपए की राशि दी जाती थी, जिसे अब बढ़ाकर पच्चीस लाख पार करने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही शहीद पुलिसकर्मी के सैलरी बैंक अकाउंट को लेकर भी एक एग्रीमेंट किया जा रहा है, जिसमें शहीद के परिवार को अलग से सहायता राशि प्रदान करने के लिए आने वाले समय में इस्तेमाल किया जाएगा। Bihar में एक नवंबर से स्मार्ट क्लास में पढ़ेंगे सरकारी स्कूल के बच्चे। राज्य में एक नवंबर से सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से दो हज़ार तीन सौ उन्यासी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में निर्माण हुए स्मार्ट क्लास की सुविधा उपलब्ध हो जाएगी, जिसके बाद शिक्षा विभाग के योजना पदाधिकारी के अनुसार नवंबर से स्मार्ट क्लासेस में कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के जरिए बच्चों को पढ़ाया जाए। वहीं इसके लिए पाठ्यक्रमों से संबंधित मटेरियल को सॉफ्टवेयर भी उपलब्ध कराया जाएगा। मालूम हो कि स्मार्ट क्लास के संचालन हेतु विज्ञान शिक्षकों को राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद से विशेष प्रशिक्षण दिलाया गया है। शिक्षा विभाग ने संबंधित माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में स्मार्ट क्लास की मॉनिटरिंग करने का निर्देश सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को दिया है। साथ ही संबंधित पदाधिकारी से कहा गया है कि स्मार्ट क्लास के लिए बिजली की निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित की जाए। Patna metro के लिए गांधी मैदान से आकाशवाणी की ओर अब शुरू होगी खुदाई। अगले महीने यानी कि नवंबर से Patna metro रेल परियोजना के तहत गांधी मैदान से आकाशवाणी तक अंडरग्राउंड मेट्रो के लिए जमीन की खुदाई का काम शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के द्वारा तीसरी टनल बोरिंग मशीन को प्रस्तावित गांधी मैदान स्टेशन के पास बावन फुट की गहराई पर बने लॉन्चिंग सॉफ्ट पर उतार दिया गया है। इस बारे में डीएमआरसी के अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि लॉन्चिंग सॉफ्ट पर दो से तीन हफ्ते में टीबीएम को पूरी तरह जोड़ने की प्रक्रिया पूरी किए जाने के बाद खुदाई शुरू कर दी जाएगी। बता दें कि इसके बाद चार सौ पचास मीट्रिक टन वाहन वाली टीबीएम गांधी मैदान से आकाशवाणी भूमिगत मेट्रो स्टेशन की नौ सौ छियासठ मीटर की दूरी पाँच से सात महीने में तय करेगी। इस दिन से Bhagalpur में शुरू हो जाएंगे पर्यटक जहाज। Bhagalpur में पर्यटक जहाज की शुरुआत छठ के बाद होने की उम्मीद है। बता दें कि Bhagalpur में पर्यटक जहाज के लिए तीन जगह कम्युनिटी जट्टी कहलगांव, बटेश्वर घाट और तीन टंगा घाट पर बनाया जाएगा। इसके लिए प्रशासन की ओर से Bihar राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड को तीनों चयनित स्थल के उपयोग की एनओसी दे दी गई है। इस बारे में बीएसटीडीसीएल के आरओआरओ मैनेजर सुमन कुमार के द्वारा बताया गया है कि सुल्तानगंज से कहलगांव तक गंगा में पर्यटन जहाज चलाने की योजना के तहत टर्मिनल आदि का निर्माण कराया जा रहा है। वहीं वहीं सबके अलावा जहाज चलाने वाली एजेंसी भी फाइनल कर ली गई है। ऐसे में निविदा लेने वाली कंपनी जहाज चलाने की तैयारी में जुटी है।
पटना हाईकोर्ट के पूर्व जस्टिस उदय प्रताप सिंह के निधन पर सीएम नीतीश ने जताया शोक। पटना हाईकोर्ट के पूर्व जस्टिस और केरल हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रहे उदय प्रताप सिंह का 19 अक्टूबर 2023 की रात को 90 वर्ष के उम्र में निधन हो गया। वहीं बीते दिन उनका दीघा घाट पर अंतिम संस्कार किया गया। वहीं उनके निधन पर न्यायिक जगत से जुड़े लोगों के द्वारा शोक व्यक्त किया गया है। इसके साथ ही Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी शोक जताते हुए एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा गया है कि केरल उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस उदय प्रताप सिंह जी का निधन दुखद। वे केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने के पूर्व पटना हाईकोर्ट और इलाहाबाद हाईकोर्ट के में भी न्यायाधीश रहे थे। उनके निधन से विधि एवं न्याय के क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई है। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। pickup पर लोड शराब की बड़ी खेप पुलिस ने किया बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इससे जुड़े मामले सुनने मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला Bihar के बांका के भलजौर बॉर्डर का है, जहां उत्पाद विभाग के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी अभियान के दौरान एक मैजिक वैन से विभिन्न ब्रांड के उनतालीस कार्टून में रखे आठ सौ बावन बोतल कुल तीन सौ इक्यावन लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान दिनेश गुप्ता और अभिषेक सिंह के रूप में की गई है। फिलहाल शराब और वाहन को जब्त कर लिया गया है और साथ ही गिरफ्तार तस्करों के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद विभाग के दारोगा सत्येंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। विशिष्ट शिक्षक नियमावली के प्रारूप पर आए एक लाख सुझाव। चार लाख नियोजित शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक बनाने समेत अन्य सुविधाएं प्रदान करने को लेकर बनी नियमावली के प्रारूप पर एक लाख से अधिक सुझाव शिक्षा विभाग को मिले हैं। ऐसे में अब इन सुझावों पर विचार विमर्श किया जाएगा और उस पर निर्णय लिया जाएगा। इसके बाद ही यह तय किया जाएगा कि कौन कौन से सुझाव मानने लायक हैं। वहीं इसके बाद नियमावली पर कैबिनेट की मंजूरी ली जाएगी और फिर राज्य में इस नियमावली को लागू किया जाएगा। बता दें कि दिए गए सुझावों में ज्यादा सुझाव नियमावली में शिक्षकों की सेवा समाप्त करने के प्रावधान को खत्म करने को कहा गया है। सुझावकर्ता के द्वारा यह भी कहा गया है कि विशिष्ट शब्द का हटा दिया जाए और उन्हें शिक्षक अथवा अध्यापक कहा जाए। भाजपा के साथ दोस्ती के अपने बयान पर सीएम नीतीश की सफाई। मोतिहारी में महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में भाजपा के साथ अपनी दोस्ती के दिए गए बयान पर आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपनी सफाई देते हुए Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav के सामने ही कहा गया कि हमारे बयान का गलत मतलब निकाला जा रहा है। उन्होंने कहा कि उन्होंने भाजपा से दोस्ती करने को लेकर कुछ नहीं कहा है, उनके बयान का गलत मतलब निकाला गया है, ये बहुत दुखद है। उन्होंने कहा कि मोतिहारी में महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय बनवाने के लिए केंद्र की तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने उन्होंने अनुरोध किया था, लेकिन तब की केंद्र सरकार ने गया के लिए केंद्रीय यूनिवर्सिटी स्वीकृत की। हालांकि वे अड़े रहे और बाद में यहां भी बना। उन्होंने कहा कि वे इसी को याद दिलाते हुए यहां हुए कामों को बता रहे थे, इसमें सबके साथ पर बता रहे थे, लेकिन उनके बयान को भाजपा से दोस्ती के बयान से जोड़कर गलत तरीके से पेश किया गया।
Bihar में नौकरियों को लेकर उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav का ऐलान। बहुत जल्दी Bihar लोक सेवा आयोग और शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षक नियुक्ति का एक और चरण शुरू करने वाला है, जिसमें लगभग एक दशमलव एक शून्य लाख पदों पर नियुक्तियां निकाली जाएंगी। इस बारे में Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि आपन Bihar नौकरियां अपार। शिक्षक भर्ती परीक्षा के ऐतिहासिक प्रथम चरण में एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस अभ्यर्थी सफल हो चुके हैं। दूसरे चरण में एक दशमलव एक शून्य लाख से अधिक शिक्षकों को फिर से नियुक्ति की जाएगी। सभी अभ्यर्थी अपनी तैयारी और मेहनत जारी रखें। मालूम हो कि इस बार शिक्षक नियोजन में सर्वाधिक नियुक्तियां नियुक्तियां माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों से जुड़ी होंगी। विश्व कप 2023 में पॉइंट्स टेबल पर भारत दूसरे नंबर पर। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच हुए मैच के बाद विश्व कप 2023 की पॉइंट टेबल में कई फेरबदल हुए हैं। दरअसल पाकिस्तान की टीम को ऑस्ट्रेलिया की टीम से मिली हार के बाद टीम चौथे नंबर से पांचवें नंबर पर पहुंच गई है। वहीं ऑस्ट्रेलिया इस जीत के साथ अब पॉइंट्स टेबल पर सातवें स्थान से चौथे स्थान पर पहुंच गई है। इसके अलावा इस पॉइंट्स टेबल में भारत अपने चारों मैच में जीत हासिल कर एक दशमलव छह पाँच नौ रन रेट के साथ दूसरे स्थान पर है। वहीं सबसे पहले स्थान पर न्यूजीलैंड एक दशमलव नौ दो तीन रन रेट के साथ है। इसके साथ ही इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर दक्षिण अफ्रीका है। वहीं सबसे नीचे यानी कि दसवें नंबर पर माइनस एक दशमलव पाँच तीन दो रन रेट के साथ श्रीलंका है। इसरो ने गगनयान मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन के लिए क्रू एस्केप सिस्टम का किया सफल परीक्षण। इसरो के द्वारा गगनयान मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन के लिए क्रू एस्केप सिस्टम का दूसरी कोशिश में सफल परीक्षण कर लिया गया। दरअसल इंजन इग्निशन में समस्या के कारण सुबह आठ पैंतालीस बजे पहली उड़ान को रद्द कर दिया गया था, जिसके बाद त्रुटियों की पहचान कर उसमें सुधार कर दूसरी बार में परीक्षण पूरा किया गया। बता दें कि इसरो के द्वारा गगनयान मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन के लिए परीक्षण यान का प्रक्षेपण किया और उसके बाद समुद्र में क्रू मॉड्यूल को सफलतापूर्वक गिराया गया। बंगाल की खाड़ी में पैराशूट गिरने की पुष्टि के बाद श्रीहरिकोटा में मिशन कंट्रोल सेंटर तालियों की आवाज से गूंज उठी। मालूम हो कि 9 मिनट के इस मिशन को सुबह 10 बजे पूरा किया गया। Bihar में लड़कियों को BPSC और UPSC की पीटी परीक्षा पास करने पर मिलते हैं प्रोत्साहन राशि। Bihar सरकार के सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत UPSC और BPSC सेवा प्रतियोगिता परीक्षा के पीटी परीक्षा में उत्तीर्ण महिला अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा की बेहतर तैयारी करने के लिए समाज कल्याण विभाग के द्वारा प्रोत्साहन राशि दी जाती है, जिसके अंतर्गत UPSC प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण महिला अभ्यर्थियों को एक लाख रुपए और BPSC प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण महिला अभ्यर्थियों को पचास हजार रुपए दिए जाते हैं। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत अभ्यर्थी Bihar के स्थायी निवासी हो और साथ ही अभ्यर्थी पूर्व में किसी राज्य या लोक सेवा में कार्यरत न हो। बता दें कि इस योजना का लाभ किसी भी अभ्यर्थी को एक बार ही दिया जाएगा। इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए H T T P colon slash slash W C D C dot Bihar dot G O V dot in slash careers पर विजिट करें या शून्य छः एक दो दो पाँच शून्य छः शून्य छः आठ पर कॉल करें। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा के पहले चरण में कितने अभ्यर्थी सफल हुए हैं? ऑप्शन ए एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस, ऑप्शन बी एक लाख दस हजार, ऑप्शन सी दो लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस, ऑप्शन डी एक लाख तीस हजार तीन सौ चौबीस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस। अगला सवाल, पटना हाईकोर्ट के पूर्व जस्टिस उदय प्रताप सिंह का निधन कब हुआ है? ऑप्शन ए 18 अक्टूबर 2023, ऑप्शन बी 21 अक्टूबर 2023, ऑप्शन सी 20 अक्टूबर 2023, ऑप्शन डी 19 अक्टूबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 19 अक्टूबर 2023। अगला सवाल, राष्ट्रीय पुलिस स्मरण दिवस पर Bihar के कितने शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई? ऑप्शन ए 6, ऑप्शन बी 8, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 5। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 8। अगला सवाल, विश्व कप 2023 में पॉइंट्स टेबल पर तीसरे नंबर पर कौन है? Option A Bharat, option B Pakistan, option C दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका। अगला सवाल, Bihar में BPSC प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण महिला अभ्यर्थियों को प्रोत्साहन राशि के रूप में कितनी राशि मिलती है? ऑप्शन ए एक लाख, ऑप्शन बी पचास हजार, ऑप्शन सी पच्चीस हजार, ऑप्शन डी दस हजार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पचास हजार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, मुटुर रंगीला, गुड़िया कुमारी मौर्य, गोनर शर्मा, जरीन आर्या, चंद्रवंशी, शंकर कुमार, कुश कुमार यादव, मुकेश राज, रामसेवक यादव, मुकेश राज, चंदन कुमार, श्रवण कुमार, मारुति नंदन, प्रमोद कुमार, कुणाल कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सरकारी स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई के लिए स्मार्ट क्लास उपलब्ध करवाना कितना फायदेमंद होगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।